नमस्ते and welcome back to my cooking blog. आज मैं फिर आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी और स्पेशल लंच की रेसिपी। साथ ही मैं शेयर करूँगी भंडारे वाली आलू बैंगन टमाटर की सब्ज़ी। लेकिन ये सारी जो हमारा लंच है ना, सारा हम कुकर में ही प्रिपेयर करेंगे और वो भी आधे घंटे के अंदर। तो चलिए यहाँ पर मसूर की दाल को मैंने पूरी रात भिगो कर रख दिया था। तो यहाँ पर दो जनों के लिए मैं बना रही हूँ। आप जितने लोगों के लिए, फैमिली मेम्बर्स के लिए बना रहे हैं, उस हिसाब से क्वांटिटी को मैनेज कर लेंगे। तो रात भर इसको भिगोने देंगे, एक बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब हम इसको कुकर में ट्रांसफ़र करेंगे, पानी डालेंगे। पानी थोड़ा सा ज़्यादा ही डालेंगे, हल्दी और थोड़ा सा नमक डालेंगे, बहुत ज़्यादा नमक नहीं। अब हम इसको चढ़ा देंगे गैस पे एक सीटी हाई फ्लेम पर और छः से सात सीटी लो फ्लेम पर आने तक पका लेंगे। चलिए बैंगन मैंने यहाँ पर निकाल लिए हैं छोटे वाले, साथ ही एक आलू। तो ये जो रेसिपी है ना, बहुत ही टेस्टी लगने वाली है आपको। अक्सर हम लोग भंडारे में खाते हैं, पूरी के साथ तो ये बहुत ही अच्छी लगती है। अगर आप मसूर की दाल के साथ नहीं खाना चाहते हैं तो खाली इसको पूड़ी या फिर पराठे के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगती है। और ये बैंगन मैं, मेरे यहाँ पे तो वैसे बैंगन को जल्दी मतलब पसंद नहीं किया जाता, लेकिन इस तरीके से जब भी मैं सब्ज़ी बनाती हूँ ना, सभी लोग आराम से खाते हैं, बहुत ही टेस्टी है। तो बैंगन देखिए इसमें बिल्कुल भी मतलब ख़राब नहीं है, ज़्यादा बीज भी नहीं है। और जब भी आप बैंगन को कट करें ना, थोड़े से बड़े पीसेस में कट करें, क्योंकि हम जो सब्ज़ी बना रहे हैं ना, उसमें जितनी भी सब्जियां हैं ना, हम इनको बहुत बारीक नहीं करेंगे, एकदम थोड़े बड़े-बड़े पीसेस में ही कट रखेंगे। तो आप आलू बैंगन टमाटर की सब्ज़ी किस तरीके से बनाते हैं मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत ही अच्छी टेस्टी रेसिपीज़ के साथ में। तो यहाँ पर दो टमाटर लिए हैं, टमाटर आप थोड़े से ज़्यादा भी ले सकते हैं अगर आपको खट्टा थोड़ा ज़्यादा खाना पसंद है तो। टमाटर को भी हम लोग रफली चॉप्ड करेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं, बहुत छोटे-छोटे नहीं, एकदम नॉर्मल, क्योंकि जो आ, मतलब बड़े-बड़े टमाटर के पीसेस हैं ना, वो इस वाली रेसिपी में बहुत ही अच्छे लगते हैं। और आलूओं को भी हम मतलब मीडियम साइज़ में कट करेंगे, बहुत छोटे नहीं, बहुत बड़े नहीं। वो भंडारे में भी तो कुछ भी ऐसे कट कट के डाल दिया जाता है और हमें वही सबसे ज़्यादा पसंद आती है। तो यहाँ पर आलू, बैंगन और टमाटर तीनों अच्छे से कट गए हैं। अब ना तो हम यहाँ पर प्याज का इस्तेमाल करेंगे, ना ही अदरक लहसुन का। तो चलिए फिर कुकर में हम इसको चढ़ा लेते हैं। साथ ही मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा सरसों का तेल, थोड़ा सा बोले तो दो टेबल स्पून के लगभग कर दीजिए, मैं यहाँ अंदाजे से डाल रही हूँ। इस सब्ज़ी में थोड़ा सा तेल ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि भंडारे वाली सब्ज़ी होती है ना, उसमें तेल थोड़ा सा ज़्यादा ही लगता है। बस ये तेल अच्छे से गर्म हो जाए सरसों का तेल, वापस से गैस का फ्लेम लो कर दीजिए। अब हम इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड कर देंगे, साथ में थोड़ा सा हींग ऐड करेंगे। अब जो हमने टमाटर कट करके रखे हुए थे ना, अब हम इस स्टेज में इसको डाल देंगे। और टमाटर को हमें बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने पहले भी आपको बोला है कि टमाटर हमें थोड़ा सा बड़े-बड़े और खड़े ही चाहिए।
तो एक कुछ सेकंड्स के लिए हम इनको भून लेंगे और अब मैं इसका ढक्कन नॉर्मल ऊपर से बंद कर दे रही हूँ और एक से दो मिनट इसको सॉफ्ट हो जाने देंगे, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं, थोड़ा सा। और ये देखिए एक बार चला देंगे। अब जो हमने बैंगन और आलू कट करके रखे थे उससे एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और इसको डाल देंगे। टमाटर के साथ में एक से दो मिनट अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। मीडियम और लो फ्लेम पर करें ये सारे काम। अब हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे अच्छे से कलर के लिए। और अभी आपको कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ हल्दी डाल के हम अच्छे से मिला देंगे। और ऑलरेडी बैंगन में और टमाटर में पानी होता है, वो मॉइस्चर रिलीज़ करते हैं, तो हमें थोड़ा सा पानी डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं, एकदम थोड़ा सा, एक चौथाई ग्लास के लगभग या कप के लगभग। अब हम गैस का सॉरी कुकर को बंद कर देंगे और एक सीटी हाई फ्लेम पर और दो से तीन सीटी लो फ्लेम पर आने तक इसको पकने देंगे। आ, बस उससे ज़्यादा आपको एक्स्ट्रा कुकिंग नहीं करनी है, मतलब कि हमें जो आलू टमाटर और हमारे बैंगन है ना, एक्स्ट्रा कुक नहीं करने हैं। दाल भी वहाँ पर हो गई है तो मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब हम बना लेते हैं अपना मसाला, जो कि हम बैंगन आलू टमाटर के लिए बनाएंगे। तो हल्दी की क्वांटिटी थोड़ी सी, सॉरी धनिए की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा करेंगे, दो चम्मच के लगभग। हल्दी हमने ऑलरेडी डाल दिया है, तो जीरा पाउडर, गरम मसाला, आमचूर पाउडर, थोड़ा सा मतलब स्वाद के हिसाब से नमक, और हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा काला नमक। तो दोनों नमक की जो क्वांटिटी है, दोनों नमक का जो मेज़रमेंट है ना, आप अपने हिसाब से मैनेज कीजिए। अगर आपको ज़्यादा खाना पसंद नहीं है तो थोड़ा कम नमक भी डाल सकते हैं। और तीखी तीखी हरी मिर्च, हम इन मसालों को डाल देंगे और मिला करके रख देंगे जब तक कि हमारे बैंगन आलू आराम से पक रहे हैं। तो ये देखिए लास्ट सीटी यहाँ पर आई है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब इसको सीटी निकलने तक, ठंडा होने तक इसका वेट कर लेंगे। तब तक हम यहाँ पर ये देखिए सीटी यहाँ पे अच्छे से निकल गई है, मतलब सारी जो, और आप देख सकते हैं इसमें हल्का सा पानी रह गया, हल्का सा नहीं काफ़ी ज़्यादा है, इतना सफिशिएंट है। तो आलू भी अच्छे से पक गए हैं। बस हम इनको हल्के हल्के हाथों से एक से दो बार आप अच्छे से मिला लीजिए। और अब हम जो मसाला है जो हमने कटोरी में बना कर रखा था, अब हम इसके ऊपर डाल देंगे। आप चाहें तो इस समय में हींग भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने हींग का इस्तेमाल पहले कर लिया है तो मैंने हींग को स्किप कर दिया था। अब मसाला डालने के बाद इसको हल्के हल्के हाथों से मिला देंगे दो से तीन बार। और अब हम इसको वापस से हल्का सा ढक देंगे कुकर में, और इसका जो तेल वगैरह भी है और सारे मसाले पकने तक इसको पका लेंगे। तो इसमें थोड़ा सा पानी है वो भी सूख जाएगा और हमारा जो मसाला है वो आराम से पक जाएगा। तब तक हम यहाँ पर मसूर की दाल भी चेक कर लेते हैं, तो वो भी आराम से पक गई है। जिस क्वांटिटी और जिस तरीके से हमको चाहिए टेक्सचर में वो आराम से है। पानी थोड़ा सा ज़्यादा है क्योंकि हमें बाद में पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए इसको साइड में रख देते हैं। यहाँ पर हमारा जो मसाला है उसमें तेल आराम से ऑयल रिलीज़ हो गया है। बहुत ज़्यादा मत पकाइए, मीडियम लो फ्लेम पर आप इसको पकाइए, वरना ये नीचे से जलने लग जाएगा।
और ये देखिए हल्के हल्के हाथों से हम सब्ज़ी को देखेंगे और आप देख सकते हैं इतनी प्यारी खुशबू आ रही है, इतना। और देखिए आप कितने कम समय में बनकर तैयार हो गई है, बहुत ज़्यादा मसाले नहीं लगे, कुछ भी नहीं। और भंडारे वाली आलू बैंगन टमाटर की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। ये सब्ज़ी मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, अक्सर मैं इसको बनाती हूँ। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब हम इसको मिलाएंगे नहीं और बस अब हम इसको बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो अगर आपने आलू टमाटर baingan टमाटर की सब्ज़ी आज से पहले ऐसे नहीं बनाई तो एक बार इसको ज़रूर से बनाइए, आप इसके फ़ैन हो जाएंगे और हर बार आप इसी तरीके से बनाएंगे। तो चलिए बात आती है तड़के की। तो मतलब जो मसूर की दाल है उसको भी बना लेते हैं। तो यहाँ पर एक चम्मच के लगभग मैंने देसी घी डाला है। आप चाहे तो ऑलिव ऑयल या फिर जैसे भी आप बनाते हैं उसको बना सकते हैं। घी को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे, जीरा ऐड कर देंगे, थोड़ी सी हींग ऐड कर देंगे। हींग मैं हमेशा ज़्यादा ही इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा रहता है। करी पत्ते ऐड कर देंगे तो दाल में करी पत्ते का टेस्ट और बहुत अच्छा आता है। बस हमने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है जिसको बारीक कट कर लिया है, अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो मसूर की दाल का तड़का तो वैसे कई लोग कई तरीके से बनाते हैं, लेकिन ये बहुत सिंपल तरीका है। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे, इसको भी एक से दो मिनट प्याज के साथ में भून लेंगे। तो ये लंच की रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर करती हूँ, आपको कैसी लगती है मुझे ज़रूर से बताया बताइए। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दिया कीजिए। तो टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को जल्दी से पकाने के लिए थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। नमक हमने ऑलरेडी दाल में डाला है तो नमक अपने हिसाब से मैनेज करके डालिए। बस टमाटर को सॉफ्ट हो जाने देंगे और जब ये सॉफ्ट हो जाएंगे तो एक से दो बार इसको अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। और बस हमारा अब हम इसमें डाल डाल देंगे बाकी के सूखे मसाले। तो मसालों में बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, बेसिक मसाले हैं, हल्दी, धनिया थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड कर दीजिए और काश्मीरी लाल मिर्च, जीरा पाउडर। और बस मसाले जले नहीं इसलिए थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ थोड़ा सा। और बस इसको मिला के ढक देंगे, ढक करके मसालों को पकाएंगे जब तक इनमें अच्छे से घी रिलीज़ नहीं हो जाता और हमारा जो मसाले हैं अच्छे से पक नहीं जाते। तो मसूर की दाल के साथ तो वैसे भी कोई सब्ज़ी का कॉम्बिनेशन चाहिए नहीं, लेकिन मैं फिर भी बना के रखती हूँ क्योंकि किसी को अगर आलू बैंगन टमाटर की सब्ज़ी नहीं पसंद आई तो कोई दाल भी खा सकता है, वैसा वाला है। तो बस ये अच्छे से पक गए हैं। अब हमारी जो दाल है हम इसको डाल देंगे और दाल में जो पानी था बिल्कुल सफिशिएंट है, इसीलिए मैं एक्स्ट्रा पानी इसमें नहीं ऐड करूँगी। तो जब भी आप मसूर की दाल बनाएं ना, थोड़ा सा ज़्यादा ही पानी लगाएं रखें, जिससे आपको बाद में पानी ऐड करने की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि जब ये गाढ़ी होती है तो ऑलरेडी, जब ये ठंडी होती है तो ऑलरेडी गाढ़ी हो जाती है। तो ये पानी सफिशिएंट है, मैंने ऊपर से एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। आप इस समय पर नमक भी चेक कर लीजिए, अगर आपको कम लगता है तो ऐड कर दीजिए। एक उबाल आ जाने देंगे और गैस ढक देंगे और गैस का फ्लेम लो होने पर इसको 10 मिनट तक के लिए पकने देंगे, जब तक हम यहाँ पर चावल भी चढ़ा देते हैं और यहाँ लो फ्लेम पर हमारी दाल भी पक रही है। तो दाल की क्वांटिटी आप जो कंसिस्टेंसी है अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। चावल के साथ कर रहे हैं तो थोड़ी सी पतली रखिए।
क्योंकि मैंने पहले भी बताया ठंडी होने पर और भी गाढ़ी हो जाती है। तो इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल, बहुत ही टेस्टी है। बस कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। आप चाहें तो थोड़ा सा देसी घी और डाल सकते हैं, बहुत अच्छा टेक्सचर आएगा। और बस इसको मिला देंगे और इसको भी बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो ये लंच मैं आपके साथ में शेयर करती रहती हूँ। आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं कि मैं नेक्स्ट टाइम कौन सा लंच आपके साथ में शेयर करूँ। तो चलिए फिर यहाँ पर थाली लगा लेते हैं। मैंने वैसे भी बताया था कि रोटियाँ हम लोग दिन में नहीं खाते हैं, तो बेसिकली चावल ही खाते हैं। बस चावल को रख देंगे। थाली आप अपने हिसाब से सजा सकते हैं। मूंग मसूर की दाल, और आप देख सकते हैं एकदम सारा खाना जो है ना वो गरम गरम ही है। आलू बैंगन टमाटर की सब्ज़ी, क्योंकि मुझे तो ये प्रॉपर लंच बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैं सब कुछ सर्व करके रखती हूँ। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा, मुझे नहीं पता था, लेकिन मैंने यहाँ पर कट हरा जो हमारा धनिया चटनी है वो ऐड की है, रखी है, और टमाटर, सॉरी मैंगो। और आप देख सकते हैं यहाँ पे एकदम इंडियन फ्लैग बन के तैयार हो गया है। ये कोइंसिडेंट था। तो आज की लंच थाली कैसी लगी ज़रूर से बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और टेस्ट इसका बहुत ही लाजवाब था, क्योंकि ghar ka khana है। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.